हेलो फ्रेंड्स मैं दलित कुमार तो फ्रेंड्स यह मेरा एक यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है पोटेंचल जी यहां पर मैं आपके लिए CSIR फिजिकल साइंसे रिलेटेड एक्जाम्स के वीडियो लेके आता रहता हूं जिससे कि आपकी प्रिपेशन में हैल्प हो सके औ और मेरे को फोलो कर सकते हैं और फ्रेंड्स यह मेरा रैफ्रल कोड है पोटेंचल जी अगर आप पोटेंचल जी का यूज करते हैं तो आपको मेरे प्लस सस्क्रिप्शन कोर्स के उपर 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा मैं यहां पर आपको 90 मिनट की लाइप क्लासिस देता हैं तो फ्रेंड्स प्रेंड्स यह तो होगया एनकैडिमी बारे में अब हम बात करते हैं आज की क्लास के बारे में तो आज का जब हमारी क्लास है वह है 3D रोटेशनल मैट्रिक्स जैसे के आपने टाइटल पढ़ी लिया होगा तो आद रहेखDesing तो यहां पर 3D रोटेशन मैं इस पर आपको कोस्टेंस भी कराऊंगा तो आज हम बस यह समझ लेते हैं कि 3D मैक्रिक्स हमारी होती क्या है सही है इसके यूज और इसके कोस्टेंस हम अपनी आगया आने वाली वीडियो में करेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और कमेंट करना आपके लाइक कमेंट्स देखके मन करता है और भी अच्छे अच्छी वीडियो बनाने का सही है फ्रेंट्स तो यह आपके पास क्या है 3D rotational matrix तो सबसे पहले मैं आपको पता देता हूँ कि हमने पिछली वाली वीडियो में पढ़ा था 2D rotational matrix के बारे में और वो हमारे पास क्या निकल के आई थी तो फ्रेंट्स यह थी हमारे पास R और हमने इसको theta rotate करा था तो यह matrix थी हमारे पास cos theta और यह था हमारे पास sin theta सही है और अगर मैं cos theta को differentiate करूँगा तो मेरे पास आजएगा minus का sin theta और cos theta को difference करेंगे तो आजएगा cos theta तो यह हमारे पास तो यह हमारे पास 2D में rotational matrix तो अब हम बात करते हैं यहां पर 3D में rotational matrix के बारे में तो आप देखेंगे तो friends अब मैं आपको बता दूँ मैंने इसके उपर वीडियो बनाया हुआ है आप इस वीडियो को पूरा देखना आपको समझ में आ जाएगा 3D rotational matrix के बारे में और यहां पर मैं आपको पहले बता देता हूँ Z axis के about हम यहां पर पहला case लेते हैं कि जब हम Z axis के about रोटेट करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि Z-axis के about क्या होता है तो हम यहाँ पे लिखते हैं 3D rotational matrix यह आपके पास क्या है 3D rotational matrix के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं और हम यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि जो हमारी axes है मतलब जो आपकी x y axes है वो Z-axis के about rotate कर रही है तब यहाँ पे जो हमारे पास rotational matrix होगी Z axis के about उसको आप कैसे लिख सकते हैं तो यहाँ पे आप लिखेंगे Z क्योंकि Z axis के about rotate कर रही है और इस case में आप देख सकते हैं कि हमारे जो matrix निकल के आती है वो होती है हमारे पास यहाँ पर cos theta आप यहाँ पे लिखेंगे cos theta फिर होता है आपके पास यहाँ पर minus का sin theta और यह होता है आपके पास sin theta और यह होता है आपके पास cos theta फिर आपके पास यह हो जाएगा 0 यह हो जाएगा 0 यह हो जाएगा 0 यह हो जाएगा 0 यह हो जाएगा friends बन तो यह हमारे पास क्या होती है friends आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं यह हमारे पास होती है z axis के about rotational matrix तो आपने देखा कि यह जो हमारे component है यह xy और yx और yy और xy की direction में है और जो हमारे यह वाले component है इसमें आप देखिए सबका सब हमारा z आ रहा है यह हमारा xz है यह हमारा yz है यह हमारे पास क्या है zx यह हमारे पास क्या है zy तो हमारे जो भी component z direction में है वो कैसे है और यह हमारा है zz इसका मतलब क्या है कि z axis के about इसका जो rotation ने वो 1 होगा अब आप इसको यहाँ पर मैंने इसको समझाया वा है एक वीडियो की थुरू तो आप इस वीडियो को पूरा देखना आपको यहाँ पर easily समझ में आ जाएगा और यह हमारे पास इसकी matrix है सही है friends इसी तरीके से हम यहाँ पर लिख सकते हैं किसके लिए अब हम यहाँ पर लिखते हैं आर एक्स के लिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि हमारी जब matrix है वा x axis के about ठीटा डिगरी से rotate कर रही है तब इस case में हमारे पास यह क्या हो जाएगा तो आप इसको लिख सकते हैं 1, 0, 0 मतलब जिस axis के about rotate करेगी उसको आप कर देंगे 1 और जो भी component उसमें आते हैं जिसके about वो rotate करती है उसको आप कर देंगे friend 0 और यह हो जाएगा हमारे पास cos theta यह हो जाएगा minus cos theta यह होता है हमारे पास sin theta और यह हो जाएगा friends आपके पास cos theta तो यह हागई हमारे पास rotational matrix about x axis अब आप यहाँ पे लिखेंगे rotational matrix about y axis तो आप क्या करेंगे यहाँ पे तो आप सबसे पहले यहाँ पे इसको इस तरीके से लिख लेंगे यह हो जाएगा आपके पास cos theta और मैंने आपको बताया y वाला component 0 फिर आपका y वाला component क्या हो जाएगा friends 0 तो यह आपका यहाँ पे y component नहीं आता है इसी तरीके से आप इसको लिख लेंगे 0 यहाँ पे y आएगा यह आपका होगा y y के about यह होगा friends हमारा 0 और आप इसको यहाँ पे क्या लिख सकते हैं minus का sin theta यह आपका हो जाएगा 0 यह हो जाएगा friends हमारे पास cos theta सही है तो आप इसको इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं तो देखे friends बहुत जादा easy है इन सब चीज़ों को लिखना और मैंने इसको यहाँ पर वीडियो की थरो भी समझाया हुआ है तो friends यह था आज का क्या बोलता है 3D rotational matrix के बारे में I think आपको यह समझ में आ गया होगा कि कैसे हम यहाँ पर अपनी rotational matrix लिखते हैं x-axis के about, y-axis के about और z-axis के about जब हमारी जो axes होती है वो theta angle से rotate करती है तो friends अब आप वीडियो को enjoy कीजिए और मेरे को comments में बताना आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा जिससे कि मैं अब आपको यहाँ पर experiment की थुरू यहाँ पर चीजों को समझाना चाहता हूँ जिससे कि आप इन सब चीजों को long life अपने याद में इनको याद रख सकें आपकी preparation अच्छे से हो सकें मैं हमेशा चाता हूँ कि आपको जो net DRF का paper है वो आपका अच्छे से अच्छा हो सकें और आपके maximum number आ सकें तो आपको उस चीज के लिए यहाँ पर थोड़ा अलग ढग से सोचना होगा अब मैं आपको 3-dimension rotation matrix को एक experiment दोवारा समझाने की कोशिस करता हूँ I hope आपको यह समझ में आएगा तो अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास 3 marker हैं आप देख सकते हैं जो हमारा green वाला marker है suppose करो यह z-axis में red वाला marker हमारा x-axis पे और blue वाला marker हमारा y-axis पे अब जो हमारा z वाला marker है मतलब जो आपका green वाला marker है जो हमारा z direction में यह तो fix है तो आप इसको यहाँ पर fix मान सकते हैं मतलब यह इसका जो rotation है वो हमारा change नहीं हो रहा यह हमारी axis यहाँ पर fix है लेकिन जो आपका red वाला marker है और जो आपका यहाँ पे blue वाला marker है यह हमारा z-axis के अबाओ rotate करेगा तो हम यहाँ पे देखते हैं कि अब जो हमारा x-axis है और जो हमारा y-axis है इसके coordinate क्या होंगे अब suppose करो हमारा जो x-axis है जो हमारा red वाला marker है suppose करो वो theta angle से rotate करता है तो अब हम क्या कर रहे है अब यह जो हमारा वाला यह यह हमारा red वाला marker है suppose करो यह हमारा theta degree rotate हो जाता है अब हमने इसको यहाँ पे theta degree rotate कर दिया किस से यह हमारा हो गया theta degree rotate x-axis से तो अगर फ्रेंट जी हमारा ठीटा डिगरी रोटेट हुआ है तो y वाला भी हमारा ठीटा डिगरी रोटेट हो जाएगा और ये जो हमारा ठीटा डिगरी रोटेट होगा ये होगा हमारा y-axis से तो आप देख सकते हैं ये भी हमारा ठीटा डिगरी रोटेट हो गया तो आपन marker है वो हमारा y-axis से ठीटा डिगरी rotate हुआ है और मैंने आपको two dimension में बताया हुआ है कि rotational matrix क्या होती है और friends यह जो हमारा circle है यह हमारा unit circle है इसका मतलब क्या है कि इसकी जो land है वो हमारे पास कितनी है one तो इसकी land हमारे पास कितनी है one तो friends अगर यह land हमारे पास one है तो यह land भी हमारे पास कितनी होगी one meter होगी मतलब one meter centimeter हम कुछ भी मान सकते हैं तो अब जो हमारा यह x-axis है इसके जो coordinate होंगे वो क्या होंगे तो आप देख सकते हैं यह हमारा होगा नीचे वाली एक्सिस आप इसको क्या लिख सकते हैं और cos theta तो friends x-axis के coordinate कितने आगे तो आप देख सकते हैं कि जो h-direction में जो हमारा rotation हो रहा है मतलब h-direction में जो rotational हो रहा है वो कितना है तो friends आप इसको ऐसे लिख सकते हैं मैंने आपको पहले भी बताया था आप इसको क्या लिखेंगे t1 0 यहाँ पर 1 क्या है x-axis में और 0 क्या है y-axis में तो इसकी जो friends rotational matrix आएगी वो कितनी आ जाएगी r और यहाँ पर r हमारे हमारे पास कितना है 1 किस रेडियस है तो immigrants यह हो जाएगा हमारे पास अब x में कितना है हमारा cos तो यह हो जाएगा हमारे पाससथीटा और y में कितना है sin theta तो यह आगया हमारे पास this तो यह हमारा हो गया किस में x direction में तो यह अब friends आप y में आएंगे तो y में हमारे पास t कितना हो जाएगा तो आप इसको लिख सकते हैं 0 1 और friends यहाँ पर आप देखेंगे तो यह हमारा इदर की तरफ जा रहा है इदर की तरफ मतलब negative x direction में और इसकी जो length होगी वो कितनी होगी friends तो आप इसको लिख सकते हैं अगर में इसको यह हमारा theta है तो यह perpendicular होगा तो यह कितना होगा हमारा r sin theta और friends यह कितना होगा r cos theta और आपको पता है कि r हमारा 1 है तो friends इसके लिए कितना आ जाएगा तो देखिए यह होता है हमारा x और यह होता है हमारे पास y सही है तो friends अब आपने यहाँ पर देखा इसको तो आप इसको इसको इस अब मैं इसको यहाँ पर लिख देता हूं, कुछ इस तरीके से, तो यह होगा हमारे पास T, है न, यह आपके पास T होगा, यह हो जाएगा हमारे पास 01, तो यहाँ पर जो हमारे पास R आएगा, अब 0 का मतलब क्या है X, तो X हमारे पास कितना है, तो X हमारे पास यह है, तो यह पर आजाएगा हमारे पास माइनस का साइन ठीटा क्यों क्योंकि देखेंगे यह जो एक्सीज है यह हमारी नगेटीव है अब यह तो हो गया हमारे पास माइनस का साइन ठीटा अब यह हमारे पास क्या है वाई तो यह हो गया हमारे पास कॉस ठीटा तो इस तरीके से आपके पास क्या गई है यह rotational matrix आगया 3 dimension में अब आप क्या करोगे इसको लिखोगे तो अब मैं आपको इसको बताता हूं लिखने का क्या तरीका है तो friends इस तरीके से आप किसी भी matrix को यहाँ पर लिख सकते हो तो यह जो हमारी matrix है यह हमारी जो matrix है, three dimensional rotational matrix, यह हमारी z axis के about है, क्योंकि जो हमारा z वाला marker है, जो हमारा green वाला marker है, यह हमारा fix है, हमने क्या करा, हमने इस red वाले marker को यहां से rotate करा, अब यह तो आपकी सबकिस क्या होंगी, आपस में connect होता है, तो अगर आप इसको displace करोगे, friends, तो यह भी आपका, अपने आप automatically क्या होगा, displace हो जाएगा, तो यह हमारा क्या होता है, 3D rotational matrix, ज़िए, friends, तो अगर अब आप इसको पूर अगर पूरा rotate करो, suppose करो, आपने इसको 90 degree rotate करा, तो यह आपको यहां पर आ जाएगा, और यह वाला आपका यहां पर आ जाएगा, सभी है, अब इस तरीके से आपने इसको फिर 90 degree rotate करा, तो अब आपका यह यहां पर आ जाएगा, friends, और यह वाला मार कर आपका यहां आ जाएगा, और फिर आपने इसको 3rd degree, 90 degree फिर rotate करा, तो यह वाला आपका यहां आ जाएगा और यह आपका यहां आ जाएगा लेकिन जो आपकी z axis है यह हमेशा कैसी है fix और फिर आपने इसको यहां पर ठीटर डिगरी रोटेट करा 360 डिगरी मनतर 360 डिगरी हमने यह आपर इसको रोटेट करा तो इस इस तरीके से हम यह आपको चीजों को समझने की कोशिट करते हैं आई होप आपको यह समझ में आया होगा इसी तरीके से आप X के लिख सकते हैं X-axis के अवाव और Y-axis के अवाव तो मैंने आपको Z-axis के अवाव समझा दिया है अब मैं आपको इसके उपर आने वाले classes में questions भी कराऊंगा सही है तो आपका जिए टॉपिक है यह अच्छे से स्टॉंग हो जाना चाहिए सही है फ्रैंड्स तो देखते हैं आप इस टॉपिक को और मेरे को बताना आपको यह कैसा लगा लीडियो